कि वेल्कम स्टूडेंट्स आज हम स्टार्ट करने वाले हैं प्रतिसप्ता परसेंटेज तो परसेंटेज जैसा कि नाम है विएसे नाम में ही परिभाथा छुपी हुए कैसी परिभाथा परसेंट पर का मतलब होता है प्रती प्रतेख और सेंट का मतलब सेंचुरी सेंचुरी को सार्ट में बोल सकते हैं सेंट परसेंट तो प्रतेख सेंचुरी से जिसको हम क्या करेंगे जिससे रिलेट करेंगे या जिससे हम उसकी तुलना करेंगे प्रतेख सेंचुरी से वो क्या कहलाता है परसेंट और उसका सेंबॉल क्या होता है यह होता है परसेंट में क्या होता है जैसे हमने ऑला आज से 5 और बोला क्या 6 तो क्या ये दोनों बराबर हैं नहीं है ना 6 बड़ा है 5 जो है वो छोटा है लेकिन यदि हम कहें कि ganze ये 5 और 6 बराबर ना किस कंडिशन में हो सकते हैं जब इनकी जो सापिक जो तुलना अत्मक मान है ना वो तुलना में अगर बराबर आ रहा है जैसे अगर हम इसके बटे में क्या लिख दें द्रस और इसके बटे में लिख दें बारा अब बताईएं क्या ये बराबर हैं बराबर हैं क्योंकि ये भ लेंगे ना तो सारे सवाल आपसे बनने लगेंगे पहले क्या है कि जो भी टॉपिक है उसकी मतलब गहराई को समझ लेजिए यह दस मेंसे बोला है और इधर बोला है बारा मैसेज च्छे तो प्रतीशता में छोटा या बड़ा आप बिना उसके जो सापिक्ष अंक है ना उसके आप डिसाइड नहीं कर सकते कौन सा छोटा है कौन सा बड़ा है तो सुलना मतलब इंपोर्टेंट रहती है इसमें तो इन क लिए पुदारण के लिए यदी अब हम कहते हैं आप से कि पाच परक्षएंड तो पाच प्रतीशत को अगर आप आंकित रूप में लुखहंगे तो कैसा लिखेंगो पाच प्रतीशत को प्रतिशत को अगर आप आंकिक रूप में लिखेंगे तो कैसे लिखेंगे पांच प्रतिशत बराबर क्या होगा पांच बटे 100 मतलब प्रतिशत का मतलब क्या होता है बटा 100 या फर हम यह कह सकते हैं कि पांच गुड़े एक बटे 100 ठीक यह ऐसा हमने क्यों लिखा यह लिखा कि कभी अगर लिखा रहता एक बटे दो प्रतिशत? अब आपको इसमें लिखना हैं, तो एक बटे, दो बटे, तो ऐसा लिखना पढ़े तिसलिए आप इसको एक बटा दो गोड़े, टेक बटे, सो. यह हो गया प्रतीशत, ठीक, अगर हमने कहा 20 प्रतीशत, तो इसका मान क्या होगा, 20 बटे 100, यदि 20 प्रतीशत, ठीक, या लिखा हो उधर पे 30 बटे 100, तो हम इसको कह सकते हैं 30 प्रतीशत, मतलब प्रते के 100 में से अगर किसी अंक की बात हो रही है, तो वो कहलाता है प्रतीश अगर सौ मैंसे बात नहीं हो रही है तो तब कैसे अपने उसको प्रतिशत बनाएंगे और धारण के लिए हमने कहा आपसे एक बटे पाँच ये कितना प्रतिशत मैं उसको प्रतिशत में बदलने के लिए हम क्या करेंगे कि इसको बीत बटे बीच से गुणा कर विच लिए हुए का अगर हमें कबी भी भी कि भिनन संख्यादी और और इसको हमें क्या करना है प्रतिशत में बदलना है तो इसकी बटे में हम सो बनाने का प्रयास करेंगे यदि एक बटे 25 लिखा है तो बताईए कितने का गुणा करें इसमें जिससे बटे में सो बन जाए तो इसमें बटा में सो बनाने के लिए हम इसमें कितने का गुणा करें बताईए वर ये-पटीस को शोव बनाना है कितने गख़णा करेंगे इस पीज में बतायीय जल्दी हमन पार कि टार करेंगे न हुआ कि बटे में अगर गुणा करते हैं बटे भिन्नात्मक संख्याओं में तो हम अगर कर कर रहे हैं तो मैं यहें और 6 मंटलब na बढदना है तो हम बटा में सव बनाने का प्रयास करेंगे यदि हम सव बनाने में सफल हो जाते हैं तो संख्या भी प्रतिशत तर्म बनाने में सफ़ल हो जाते हैं ठीक दशमला वाली संख्या को आपको प्रतिशत में बदलना है जीरो दिसमला आठ लिखा है तब आप क्या करेंगे बिल्कुल सीधा सरल है दसमला वाली संख्या को बदलने के लिए आपको क्या करना है सीधा 100 का गुणा कर दे कोई भी दसमलावाली संख्याती है उसको आपको प्रतीशब्ता में बदलना है आप सीधा कुणा कर देंगे ठीक है कुछ वैल्यू ऐसी होती है प्रतीशब्ता में जो हमें याद रखनी पड़ेंगी कैसे कौन सी वैल्यू देखिए इसके पहले कुछ क्लास हैं हो चुकी है या ऑनलाइन भी हो चुकी हो तो कुछ चीजें पड़ा चुके हैं तो वो रिपीट नहीं कर रहे हम यदि अगर आपको कहीं दिक्कत जाती है आप पूछ सकते हो कि यह क्या है भिन्न में क्या है कि अगर कहीं भी दिक्कत जाती है आप पूछ सकते हो जैसे भिन्ना हम फीजिए यहां पांच शूनने लिखा है कितना होता है कितना होता है बताई제 पड़ने उस पांच वट शूनन का मांग कित ना होता है जल्दी सानिा पांच बटए शूनी का मान के थे कितना होगा और 55 का मान के होगा दोनों का बताई पहले बताईगी पांच बटए शूनी का और следine कर विए तब और कोई बता नहीं मालूम गलत है अंसर सुने नहीं होता है अगर बटे में हर में शूनने है तो उत्तर होगा आपका अनंज infinity ठीक है मतलब इसको count भी कर सकते uncountable है ये number सुनने का दुनिया आप पर ये इतने बार इसका मतलब क्या होता भाग होता ना पांच बटे शूनने मतलब पांच को भाग दीजी आप सुनने से चलिए शूनने का दुनिया पर ये कि पांच आ जाए सुनने का दुनिया आप सुनने बार पढ़ेंगे एक बार पढ़ेंगे तो भी शूनना आएगा दो बार पढ़ेंगे तो भी शूनना आएगा सुनने का दुनिया आप कितने भी बार पढ़ेंगे शूनने ही आएगा पांच से ज़्यादा आएगा ही नहीं बतलब आप अनगिनत बार भी पढ़ लें तब भी आपका यह अंसर नहीं आने वाला इसलिए यह अनकाउंटेबल है ठीक अनगिनत इसको अनन्त बोलते हैं इन्फाइनाइटी अब यदि शून बटे पांच है तो इसको क्या आप हल कर सकते हैं शून को भाग देना है पांच से 5 पांच का दुनिया 04 बार पढ़िए तो स्कून आ जाएगा आ गया data पांच गुरे शून क्या होता सोन होता है ना पांच का दुनिया शून्य बार पढ़ा शून आ जिया मतलब कितना आहगा सै तो यदी अंश में हमें तो अत्तर हमारा disruptल होगा और हर में हमें शून मिलता है तो उसका उत्तर क्या होगा हमारा अनन्ज होगा इंफाइनाइट होगा ओके तो यह तो ठीक इसकी बात परिमेशन खाव की या बिन्मी की बात हम बात करते हैं प्रतिशक्ता की या पर्सेंटेज की कुछ वैल्यू हमें याद रखनी होंगी या नहीं भी याद रखेंगे तो आपको याद रखेंगे तो कुश्टन सॉल्व करने में आतानी हो जाएगी स्पीज थोड़ ची बढ़ जाती है ठीक पर्स्ट कुश्टन हमारा जैसे एक्गा ने पड़ेंगे तो कुश्टन में ही आएंगे तो करते जाएंगे हमारा राम और स्यां की आए क्रम्षा चारहजार रुपर राम और क्यान की आए क्रंचा क्यार हजार रुपे कट रहा है क्वेस्टिन और क्याम कि आए तक रमिशा शारहजार रुपे एवं छहाजार रुपे है तो श्याम की आए राम की आए से कितने प्रतीश है तो श्याम की आए से कितने प्रतीश है प्रतीशित्ता मैं हमेशा कि हमें क्वेस्टन्स रुब्स नोग़ने के लिए यह पता होना जरूरी है कि सल्लेना किसे से करिये प्रतीशित्ता देखिए अभी इसके पहलम मनें पूरती आ सिस्टित बता था कि सल्लेना moderat Latin है अगर हम आपसे कह दें कि 50 नंबर आए है हमारे किसमे? मैट्स में 50 नंबर आए है और हिंदी में जो है वो कितने नंबर आए है 70 नंबर आए है तो किसमे ज़्यादा नंबर आए कहला है हमारे बताईए 50 में मैट्स में नंबर आए है 50 सबस्क्रास और हिंदी में आए हैं सबस्कार नंबर, तो बताईए, किस μεं ज्याद़ आये है, किसमें ज़्यादा है मैट्स में या हिंदी में मैट्स अभी तो मैट्स में है ज़्यादा लेकिन यदी हम कहें तो न ज़रूरी है देखना यदि हम कहें कि math का जो पेपर था वो 100 नंबर का था हमारा ठीक है और हिंदी का जो पेपर था वो 210 नंबर का था हमारा अब बताईए किसमें ज्यादा नंबर मिले हमें math में या हिंदी में कि इसमें हमें मिले 50 आउट ऑफ हंड्रेड और इसमें सेवेंटी आउट ऑफ 210 मतलब दो सो बस मैंसे शत्तर और सौ मैंसे पचास इसको हम काटें कितना होगा पचासी कम पचास और पचास जूनी सौ मतलब एक बटे दो मतलब आधे नंबर मिले हमें आधे मार्ट मिले 50 परप एक बटा तीन एक बटा तीन मतलब अगर आधे नंबर हम बोलें तो पचास प्रतीशत नंबर मिले और एक बटा तीन मतलब 33 प्रतीशत नंबर मिले लगभग 33 प्रतीशत तो इसमें हमारे आए 33 परसेंट और इसमें आए 50 परसेंट किसमें जादा नंबर आए मैसमें जाद इस पर फूकस करोगे प्रतीशत के प्रस्म कभी भी गलत नहीं हो गया आपके तो इसमें क्यावला राम और स्याम की आय करम से चार जार एवंग छह जार रुपए है तो स्याम की आय राम की आय से कितने प्रतीशत है अब देखो अभीष्ट का मतलब होता है जिए पूंचा ग क्याम की आय कितनी है छे हजार राम की आय से किस से तुलना करी राम की आय से जिसका पूंचा है उसको उपर लिखते हैं जिस से तुलना करी है उसको नीचे लिखते हैं राम की आय से तुलना करी है और गुणा करते हैं सो तो आ जाता है हमारा प्रतीशत में उत्तर कभी भी प्रशनाता है जिसका पूछा उसको उपर जिस से पूछा जिस मैं से पूछा है उसको नीचे गोड़े तो तो सब्सक्राइब करें कि कितना एक सो पचास प्रसीशन आंतर आगे आंगे नो डाउन कर लीजिए करना हो तो स्क्रीन सौट ले लो कि एक सब्सक्राइब करना हो कर लो स्क्रीन सौट ले लो स्क्रीन सौट ले लो क्लास यह हम अपलोड कर देते हैं तो समय देख लेंगे नेक्स प्रस्टन देखो यदि ए की आए बी की आए से 40 प्रतीशत काम है देखिए इस प्रकार के प्रस्टन आपको व्यापन मिलेंगे अधिक तो यह ध्यान से देखना थोड़ा यदि ए की आए बी की आए से 40 प्रतीशत काम है यदि ए की आए बी की आए से 40 प्रतीशत काम है तो बी की आए ए की आए से कितने प्रतीशत अधेखिए तो प्रतीशत अधेखिए यह वह क्वेशन है जो व्यापन लगाता रहा दस बारा साल के पूश्कारा अभी कम कर दिये हैं लेकिन इनको अपन कित नहीं कर सकते हैं क्योंकि तो इन पर फोकस रखना है इसका सीधा सीधा भी एक फॉर्मूला है यदि आप यूज़ करना चाहो तो इनने क्या बोला हमसे कि यदि एक याए बी की आए से 40 प्रतीशत काम है तो बी की आए एक याए से कितने प्रतीशत अते गोगी पहले बताईए हाँ बताईए कमेंट में कि कितना लगर आपको कितनी होगी अधेक यदि एक याए बी की आए से 40 प्रतीशत काम है तो बी की आए एक याए से कितने प्रतीशत अधेक होगी बताई यांप देखिए एक फॉर्मूला है यह फॉर्मूला नोट कर देना आप जब भी कम की बात करें आर अपॉन अंड्रेड प्लस माइनस आर इंटू हंड्रेड परफेंट यह फॉर्मूला आपको याद कर लेना आर अपॉन यह कब यूज करना है जब भी वह वोलें कि जैसे चाय पत्ती वाले question आते हैं आपके और कोई भी product वाले question आते हैं यह भी आता है आयत की लंबाई और चोड़ाई लंबाई बढ़ादी जाती है लंबाई इतने प्रतिशत जाती है तो चोड़ाई कितने प्रतिशत कम करें कि खेत्रफल जो है वो एज़ट इज रहे तो इस प्रकार के प्रस्में ये वाला फॉर्मूला यूज होता है यदी उन्हें क्या बोला आप देखो कही एक जगए पर पॉइंट बना कर इसको याद कर सकते हो यदी इस पे याद करना आपको तो इससे याद कर सकते हो और इससे याद करना झालक क्या अधिक अधिक पूछा है तो मुटा करना का माइन से लगाने तो लास्ट मियाद रखो रहो अगर पूछ रहे पर अधिक अधिक तो हमें क्या करना है माइनस लगाना है ठीक है तो क्या बोला आर क्या होता एक वैल्यू दी रहती इस प्रकार के प्रेस्ट में उन्हें हम जो कहा कि एक ही आए बी की आए से 40 प्रतिशक कम है तो 40 होगा आर कमान 40 बटा 100 रेन 40 गुड़े 100 प्रतिशक तो 40 बटा साथ गुड़े 100 कार्ड दें 200 बटे 3 आंसर कितना रहा है राइट इसको आप सही बटे में भी लिख सकते हैं तो बटे 3 यदि आप्शन में डेसिमल में भी लिख सकते हैं ठीक है अभी ऑप्शन में डेसिमल में दिया हो तो तो इसे उमगा में भी लिख सकते हैं तो च्छातर दिसम्लों च्छातर या खे के उपर आवर्क आ जाएगा ठीक है नेक्स्ट क्वेश्टन जो है हमारा वह लगभग इसी से रिलेटिव है थोड़ा बहुत जैसे है कि यदि ए बी से आर पर यह कॉश्टन आप लोग कीजिए नोट कर दें रहें दर्वा यदि ए बी से आर प्रतीशत कम है यदि ए बी से आर प्रतीशत प्रतीशत कम है तो बी ए से तो बी ए से कितना अधिक है कितना अधिक है कि जी ए सॉल्व आंटर बताईए इसका जल्दी फॉर्मूला आपको पता है यदि जब भी बात अच्छा एक बात दिमाग में आई होगी कि यदि हम कह रहा है कि ए बी से चालीज प्रतीशत या इनने गोला किया बीस प्रतीशत सैसी मैं समझ लो से लो मत करवा लो हम करवा रहा है इनने क्या वुला कि ए बी से 20 प्रतीशत कम है तो धि Алекс्मूला होगा ये बात सभी के दिमाग में आई होगी बट ऐसा नहीं होता है क्यों कि वही हमने बताया था ना आपको कि तुलना की बात हो रही जैसे हमने क्या वोला आप से कि अगर 80 A की पेमेंट है और B की पेमेंट है कितनी 100 तो अब हमने कहा कि ये 20 अधिक है और ये 20 कम है तो ये बात बिलकुल राइट है, इस्व convince है मतलब सही बात है कि ये A की पेमेंट ये B की पेमेंट एसे 20 अधिक है और A की पेमेंट बी से 20 कम है ये बात ठीक रहेगी कब ठीक रहेगी जब हम प्रतीषत की बात ना कर रहे है लेकिन यदि हमने प्रतिशत लगा दिया तो प्रतिशत में क्या होता है तुलना होती है तुलनातमत मान रहते हैं तो जब हम तुलना करेंगे इस से उधारन के लिए देखिए अभी तो हमने क्या बोला आप से कि जो बी एका मान है ना वो बी से क्या है सो प्रतिशत काम है क्य 20 रुपए, तो 100 का 20 प्रिस्ट कितना? 20, कम किया अपन ने तो अपना आगया 80, जो कि एक ही payment है, लेकिन यदी, अब हम क्या बताएं कि A, B जो है, वो A से कितना आधेक है तब तुलना किस से हो रही है A से, B कितना कितने मैंसे निकालने का तरीका कितने का निकालना है अधिक का निकालना है तो बीस अधिक है और कितने मैंसे निकालना है अस्ती मैंसे क्योंकि अस्ती है तो यहां अगर हम सॉल्प करेंगे तो चार दूनी आठ और 45 मतलब 25 परतीशत जो है वो क्या होगा देखो मतलब 20 अगर हम देखें तो यह 20 परतीशत कम हैं और इधर से अगर हम देख रहा हैं तो क्या हो रहा है ये पत्चीस पिरतीशत अधिक है अलग-अलग माना रहा है न ये मान अलग इस जनिए आते हैं क्योंगी तुलिना बडल जाती ही जब हम कह रहा हैं कि A जो है वो B से 20 काम है और जब हम कह रहा है कि बी ए से 20 अधेक है ठीक है तो जिब तुलना बदलती है ना संपेर जन तो उससे मान बदल जाता है पहुत चोटा सा उधारण है तीन लोग है अगर देखिए राम श्याम प्लखन ठीक इसके नंबर आए 50 प्रतीशात आए 12 में इसके प्रतीशात अच्छे आए बताईए किस के प्रतीशात अच्छे आए अब इसलिए राम के प्रतीशात जो है अच्छे आए क्यों आप ये क्युंछ देखकर कह रहा है क्योंकि बाजू में सियाम है और सियाम के 50% बताइए किस से परसेंट यह जोरों कि लफ्त हो यह थिक तो यह बात रहाए कि यह प्रतियाद रर लफ आप किससे के डिक तो तो यह बात रखना है इस फॉर्मूला में है तो हमें निकालना क्या अधिक है तो आर बटे सो अधिक निकालना है मतलब क्या करना है लटाना उल्टा करना है तो आर गुड़े तो तो 20 बटे 80 सोरण 20 गुड़े 100 तो 20 बटे 80 24 अधि और 4 पस्ची सम् इतना गया 25 प्रतेशा ठेक है तो यह नोट कर लो करना होता है क्योंकि नेच्ट जो क्वेस्टन था वो इसी से रेलेटेड होने वाले ने अब यह और किसी को भी ज्वाइन करना हो तो बोल देना ज्वाइन कर लेगा क्योंकि कुछ भरोसा नहीं कि मतला अभी कितने दिन कल पारे क्लास क्योंकि वह अनकैडमी का भी आ गया है तो उसमें अगर साल होगी ऐसी टाइम कर होगी तो यह तो टाइम चेंज होगा क्लास का तो इसलिए और जो भी लोग है तो बोल देना ज्वाइन कर लेंगे तास में कर लेंगे कि नेक्स्ट कुश्टन देखते हैं यदी एक संख्या के बासट प्रतिशत और उसी संख्या के यदी एक संख्या के बासट प्रतिशत और उसी संख्या के बासट प्रतिशत और उसी संख्या के और उसी संख्या के तीन बटे पांच के बीच का अंटर से बीच का अंटर 36 है तो संख्या क्या है तो संख्या क्या है तो यह है कॉश्टन अब देखो जो इस प्रकार के पश्या कभी भी आते हैं तो हमें एक लाइन पढ़ना हल करते जाना है सॉल्ट करते जाना अंटर अमरा आजाएगा कैसे देखिएगा यदि एक संख्या के पैसट प्रतिशत कोई संख्या है एक्स उसका पैसट प्रतिशत और उसी संग्षै के 30 बटे 5 और इसी संग्षै के 30 बटे 5 मतलब एकस का 3 बटे 5 के बीच का अंतर 36 है मतलब इनके बीच का अंतर शक्तिता देखो कुछा लगते किया प्रस्ण में हमने नहीं किया ना जो प्रस्णी में बोला उन्हें वही किया उन्हें बोला एक संशा के पैसच प्रतीशत तो एक संशा मान ली थी हमनों ठीक है कि माना वह संशा क्या है एक से का पैसच प्रतीश ठिर क्या उन्हों उसी संचा का थी बते पांग तो उसी संचा का थी बते पांग एक ये बना एक ये बना दोनों का आंगकक मतलब ना मतलब यह और प्रतिशत का मतलब बटे में तो रेन एक्स जियाओं करते हों का का मतलब गुणा तीन बटे पांच बरावर इसको हम हल करें पांच से खड़ जाएगा चाहिए और तो कटेगा नहीं यह कितना हो गया एक्स कॉमन लेलें क्या बच्छा तेरा बटे बीच तेरा बटे 20 और गांच बरावर , टो एक्स जिसको हल करें ल्सों और यहमारा सोख है . बीच का गुणा तेरा में गन्च ऑप श्रूज देंगे तो 5 के 20 और 4 का गुणा त्यीन में तो च stewards 12 हैं बरावर 26 एक बटे 20 बरावर 36 यह गुणा में है इधर भाग में हो जाएगा या पलड जाएगा तो 36 गुड़े से 20 बटे एक 20 का गुणा होगा 36 में तो कितना हो जाएगा शून में है दोचेंग अठारा के आथ हाथ लिए दू टीन चाहरे ताट साथ तो अस्ती मतलब एक कमान कितना आ गया ताट सो अस्ती मतलब वह पार्व है क्या है संख्या पनने क्या एक मानी थी तो वह संख्या क्या है और श्रुड़े कि क्या हुआ यह को मिगे जीए कि अच्छे क्या है साथ को अच्छा इसमें क्वेश्चन में बात अच्छों पीशा पेसलिया अलगारा ठीक नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा वीडियो को पॉस्ट करके आप क्वेश्चन को चाहो तो नोट कर पॉस्ट है मलब बाद में अभी नहीं तो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है एक आदमी चालिश मतीशत भोजन पर चालिश प्रतीशत भोजन पर बीस प्रतीशत किराय पर और बारह प्रतीशत यात्रा पर और बारह प्रतीशत यात्रा पर और 10 प्रतीशत सिक्षा पर और 10 प्रतीशत सिक्षा पर हर्च करता है हर्च करता है इन सभी व्याय के बाद वह इन सभी व्याय के बाद वह बहतर सो रुपे बचाता है बहतर सो रुपे बचाता है ग्यात्राइए यात्राइए अब देखिए प्रश्ट में क्या कहा है एक आदमी 40 तिसे अच्छा उपर खटर रहे कोई नहीं है पर लिखाव है कि तो एक आदमी 40 पर प्रतिशत भोजन पर 20 प्रतिशत किराइपर बारा प्रतिशत याथ रफ़ और और दस प्रतिश्व ठिक्छा पर खर्च करता है इंसा भी गया के बाद वह रुपेशचा और बचाता है व्यात्रा पर व्याराश जाती है यह बिल्कुछ इंपल क्वेश्टन में यह लिखा होता कि पर यह प्रस्टी दोपर काप आगा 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 एक और आगा जिसमें सेश पर लिखा रहेगा तो वह करने का तरीका लग होगा ठीक अभी इसको देखें एक आदमी चालीस फिरीक भोजन पर खर्च गारता है थीख है 20 प्रेश कर सो टोटल वी bzw कि बुझा और और दस जो है वो क्या किया सिख्षा पर किया इंसाद दीवियाए के बाद वहाँ बातर सो रुपे बचा भी लिए मतलब उसने खर्च कितनी किया इसमें भोजन किराया और सिख्षा तीन कीज़ों पर कुल कितना खर्च हो गया उसका खर्च हो गया चालीज धन बीज धन दस मतलब चालीज और भी साथ और दस सत्तर सत्तर प्रतीशत वह अपना खर्च का चुपा तो उसका बचा कितना होगा तो उसका बचा कितना होगा तीस प्रतीशत सत्तर प्रतीशत जब वह खर्च कर चुका है तो बचत उसकी क्या होगी देखो सैलरी में तो दो ही चीज़ें होती है खर्च होता है बचत होती है खर्च जब निकल गया टोटल कुल होता है सो प्रतीशत सो मैं से सत्तर खर्च कर दिया तो बचत कितनी कहला आई तीस प्रतीशत अभी जब तीस प्रतीशत बचत होई है तो बचत इनने हमें वैसे भी दी है कि बहततर सो है तो यदि हम इसको एक्स मान लेते हैं पुल सेलरी को उसे यदी उसकी जो पुल वो है ना सेलरी या उसकी जो आ है यदी वैक्सी की आए एक्स हो तब तब एक्स का कितने प्रतीशत प्तीशत क्या होगा एक्स का कित प्रतीशत होगा 72 तुब एक्स साथ एधस सब집 अब बहत्रहारा ना चाहिए कि तो एक्स गड़े से थी-श्क मतलब बढते में सब बराबर सब्ढत प्राबर बढते में एक्स बराबर पक्षान्टर कर दिए गुड़े सो बठे में तीस सुन्य कट गया है और यह सीन से कि अधर पर तीन नूनी च्छा बचा एक और तीचों के बारा है और शूनी दो सचाले मतलब चौबिस हजार जो है उस वेस्टी की सैलरी है अब इस रखने में क्या पूचा यात्रा पर व्यायरा की जाठी ती उसकी जब कुल सैलरी कि चौबिस हजार है तो है तो यात्रा पर किया है तो एड नहीं किया क्या यात्रा का पर नहीं है तो यात्रा पर भी कितना खर्ट हो जाएगा बारा प्रतिशत कि ध्यां कि यहां लोने तुम nee नहीं लेकिन देखा नहीं अभी देखा है विसक तो यात्रा पर बारा पर पर तीशस्यच Airlines तो यात्रा का भी जल जाएगा 12 12 जोड़ेगा तो पर जब 82 प्रतिशत यह होगा तो बचत हमारी कितनी हो जाएगी तो रेंड 82 बराबर 18 प्रतिशत और 18 प्रतिशत इधर हो जाएगा तो 18 प्रतिशत इधर हो जाएगा तो यह हो गया हमारा तो यह हो गया हमारा तो यह है बहुत तर सो इन्टू अंड्रेड अपॉन अठारा तो अठारा चौपे कितना होगा बहुत तर कितना 40,000 है इसकी हो कि तो 40,000 है इसने पूंचा याहँ पर कितना खर्च करता है तो याहँ आ का खर्च याहत यात्रा का खर्च है कि और फान चाजर शहां होगा 40,000 का कितना 12 पृतिशाथ , यह कोल dare का 12 युक्प है करता है बारा है प्रतिशन चालीस हजार गुड़ेद बारा है बटे सो तो सुन से दो सुन कर गया है कि अब तालीस कि चारहजार आत्सों यात्रा पर खर्श करता है तो नोट कर ले नहीं है कि चारहजार अब है ठीक है नेक्स्ट क्वेस्टन हमारा है कि अब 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 है कि मैं एक आयद की लंबाई में बीस प्रतिशत की व्रधी होती है यदि एक आयद की लंबाई बीस प्रतिशत की व्रधी होती है तथा चोड़ाई में बीस प्रतिशत की कमी होती है तो उस आयद के छेट प्रतिशत की लंबाई में प्रतिशत की लंबाई में प्रतिशत की जीए तो इसका परिवर्पन क्या होगा देखो इसका भी एक फॉर्मूला होता है इसमें लाभानी से भी आप रिलेट कर सकते हैं जब एक पॉस्चन आता है तो वह लाभानी में डिसकस कर लेंगे लेकिन यह एक फॉर्मूला है इसका भी यह आपको याद कर लेना यह फॉर्मूला आपको बहुत सारे प्रत्वन में हल करने में काम आएगा एक फॉर्मूला है एक स्वाइड प्लस वाइड प्लस फॉई अपॉन है एक फ्लस वाइड यह फॉर्मूला इधर एक्स प्लत वाई नहीं इधर हंड्रेड यह फॉर्मूला यह फॉर्मूला याद रखना है तो यह फॉर्मूला देखो इसमें एक्स पर वाई क्या हैं दो वैलु इस प्रकार के प्रस्टी महमेंटा जब वो बोलें कि परिवर्तन ग्याद कीजिए या एक में 10 की हानी होती है तो कुल लाभया हानी ग्याद कीजिए तो इसमें हम क्या करते हैं एक्स और वाई दो जो मान दिया है ना मैं प्रतिशत के वो मान होते हैं जैसे इधर एक्स हो गया 20 एक्स हो गया 20 और वाई हो गया 10 ठीक है तो 20 अब देखो जो धन में दिया होता है तो लग जो बढ़ रहा है उसको हम धनात्मक लेते हैं लंबाई में ब internationally यह ब्रढ़ी वूए है और दस प्रती exactamente कमी होए है सका हम रेंड में लेते इसके है कमी को रेंड में ब्रढ़ी को धन में उस-में लाभ को हम धन में लेंगे और हानील को एले तो देखो बीज घुड़ेट और बट्टे में क्या होगा तो यहां धन अगुणा होगा तो यह जएगा और 200 वट्टे सो यह कट गया 10 रेन 2 मतलब 8 गज़ा अब यह प्रतीशत क्या ब्रद्धी यह तो ये धन में आया ना उत्तर कुछ नहीं लगा मतलब धनात्मक होता है तो यह ब्रद्धी यदि यह अखी यह माना आता तो यह क्या होता यह कम होती है next question हमारा जो है है वह है एक सो साथ के पंद्रह प्रतिशत में क्या जोड़ा जाए एक सो साथ के पंद्रह प्रतिशत में क्या जोड़ा जाए कि दो सुचालीज के पच्चीश प्रतिशत के समान हो जाए कि दो सुचालीज के पच्चीश प्रतिशत के समान हो जाए कि समान हो जाए बस प्रश्मी की भासा को समझना है और वैसा ही करना जो बोलानी एक सो साथ के पंद्रह प्रतिशत में क्या जोड़ा जाए तो एक सो साथ का पंद्रह प्रतिशत में एक से जोड़ा जाए एक से जोड़ा जाए एक से जोड़ा जाए कि वह दो सुचालीज के पच्चीश प्रतिशत के बराबर हो जाए मतलब बराबर दो सुचालीज का पच्चीश प्रतिशत जड़ा करो इसको हम आंतर क्यारा आप लोगों का देख जल्दी फास केजिए जल्दी फास का पन्दा प्रफिश्यट जल्दी फास के जल्दी फास प्रफिश्यट अंचरों जल्दी फिर्फिश्यट अब्रफिश्यट इस लिए इस फंद्रफ बटा तो धन एक्स बरावर 24 गुड़े 25 बटा सो पत्रीश चोबीश और चार्टींच चौबीश पाठ हाया जहाँ यह कटेगा सुनने से सुनने कट गया पाँच पिरी फंद्रफ फाँजूने गर्फ द रोट्टे तोले आच पिरी चौबीश धन एक्स बरावर साथ एक्स बरावर सा बरावर शॉटिश जोड़ेंगे तो दो सचालीच के बरावर हो जाएगी वह तो इस नेक्स्ट जो पॉट्टिशन है शॉट्टी सेरी गोर सभी काम सब नेक्स्ट जो कॉस्ट्टन है एक परिक्षा में विद्ध्यार्ती को 23 प्रतीशत अंग प्राप्थ हुए तथा 36 प्रतीशत अंग से अनुट्टिश यह वाला कॉस्टन भी इंपॉर्टेंट है यह आता है एक्जाम में तो नेक्स्ट कॉस्टन जो है ध्यान से देशना और करना और इसपर कार्च जो भी मिलते आपको विखने वो भी सॉल्व करना है तो कॉस्टन है नेक्स्ट एक परिक्षा में एक विद्यार्थी को 23 प्रतिशत अंग एक परिक्षा में एक विद्यार्थी को 23 प्रतिशत अंग प्रत हुए तथा 36 अंगों से अनचेंग हो गया प्रत हुए तथा 36 अंगों से अनचेंग हो गया मतलब 36 नंबर से वो फेल हो गया जबकि अन्य विद्यार्थी को 35 प्रतिशत अंग प्रत हुए जबकि अन्य विद्यार्थी को 35 प्रतिशत अंग प्रत हुए तथा उसके उत्तीन आंग से 48 अधिक अंग हैं अधिक अन्य विद्यार्थी को अधिक हैं अन्य गयात क्या करने इसना तो अधिक अंग तो अधिक्ता मंग जयात कीजिए अधिक्ता मंग जयात कीजिए उसमें दो प्रकार के प्रस्न में अभी इनने क्या पूछ लिया अधिक्ता मंग के जयात कीजिए यही हम को पूछ सकते थे कि उत्तिमिन आंग के जयात कीजिए तो उत्तिमिन आंग के जया बहुत हम दोनों यहात कर सकते हैं उत्तिमिन आंग की और अधिक्ता मंग कीजिए उसमें देखो इन्होंने क्या किया क्या कहा है कि एक परिख्षा में विद्यार्थी को 23 प्रतीशत अंक प्राप्ट हो और कितने मैं से अभी बिसाइड नहीं 23 प्रतीशत का मतलब है कि 100 मैं से 23 इसको क्या हुआ वो थटीश अंकों से अनो तीन हो गया मतलब एक अंक में अधी यह एक लाइन यहां से अगर हम स्टार्ट करें एक दो तीन चार पाँच छे साथ आट नो नो जस तो वही संख्या रेखा हो पूरी संख्या परद्दती संख्या रेखा पर ही चलती हैं तो हम देखें यहां कहीं को विंदू हो हो और हम क्या दें कि कि इस साइड में और यह कहां पर है इतनी नंबर पर है और यह इधर पर है तो इनके बीच का difference अगर हमें पता निकालना है तो हम दोनों को जोड़ेंगे तीन यहां के और एक दो तीन और एक यहां के तो यह हमें इसे क्या होगा? इनका अंतर पता चलेगा जोड़ेंगे तो एक दो तीन चार रंगों का अंतर है इतने पूरे कालखंड के अंतर में तो यह चीज निकालने के लिए हम एड़ करते हैं वही चीज करेंगे हम इन्हें क्या कहा हैं कि यह कोई विंदू होगा समझना एक यह उत्तीन विंदू से जब हम पीछे आ रहे हैं यह कौन है एक विद्ध्यारती है जो फेल हुआ इस पॉइंट पर और इस पॉइंट को क्या वोला हुने हुने हैं तेश प्रतीशत और जब हम में और तालीस अंक अधिकुओंटें अधिकुके कितने में मिलें हैं 35 प्रतीशत मैं थैज़ां उत्ती प्रतीशत मैंamat टेफ और यहां अधिक हो गये मतलब इन दोनों को हम जोड़ेंगे और इन दोनों युद्द का और 35 जेन 23 प्रतीशत बराबर क्या होना चाहिए 36,48 क्यों होना चाहिए क्योंकि यह जो काउंटिंग होगी यह तो इधर के होगी 1%, 2%, 3%, 23 प्रतीशत और 35 प्रतीशत फिरेसा 36, 37 और 100 तक तो यदि हमें इनके बीच का अंतराल निकालना है तो क्या करेंगे घटाएंगे 35 में से तेही लेकिन इनका अंतराल निकालना है तो तो यहां उनके पर क्यों है हमारे बारावबर कितना बार वर कितना हो रहा है अब इदर पूनांक जो है क्या है एक्स है at ौनान कर से लिए है छौराति है लगार हम मानने कि पूनांक जो है वो क्या है सो बराबर 84 गुड़े से 100 बटे 12 तो 12 सकते 84 साथ का गुणा 100 में होगा तो साथ तो हमारा अंसर ठीक है नोट कर लीजिएगा समझ में आया क्वेश्चन कहीं कोई डाउट हो तो प्रूट लीजिए अगा नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है एक गाउ में तीस प्रतीशत जन संख्या सिक्षट है एक गाउ में तीस प्रतीशत जन संख्या सिक्षट है यदि गाउं की कुल जन संख्या सिक्षट होए यदि गाउं की कुल जन संख्या अच्छा सब्सक्राइब तो असिक्षित लोग है तो असिक्षित लोग है यह प्रस्टन आपको सॉल्व करना है इसका आंसर बताएंगे हम कल सॉल्वीशन इसको सॉल्व कर दीजिएगा इसके आपके देखते हैं कल कर दो